हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का RVeduTube में। तो फ्रेंड्स, आज का जो हमारा क्वेश्चन है ये एक स्टूडेंट ने भेजा है। कंडीशन ये है कि इस क्वाड्रेटिक इक्वेशन को कंप्लीटिंग स्क्वायर मेथड से सॉल्व करना है। तो आप जितने भी स्टूडेंट हैं या जितने भी व्यूअर हैं इस वीडियो को देख रहे हैं, वो पहले वीडियो को पॉज करें और इसको सॉल्व करें। सॉल्व करके देखें कि जो आंसर है वो करेक्ट आ रहा है या नहीं। तो वीडियो को समझने के लिए वीडियो को अंत तक देखें। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, दोस्तों को भी शेयर करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। चलिए फिर देखते हैं क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करेंगे। तो क्वेश्चन हमारे पास find the roots of x square minus six x plus five is equal to zero by completing square method. देखो कंप्लीटिंग स्क्वायर मेथड में मैं आपको एक फार्मूला बताऊंगा, आप उस पर वैल्यूज को रख दीजिए, आपका सॉल्यूशन हो जाएगा। लेकिन उससे पहले हम यहाँ पर देखते हैं कि ये जो क्वाड्रेटिक इक्वेशन है इसमें ए बी सी की वैल्यू क्या है। तो मैं थोड़ा सा रफ कर लेता हूँ। देखो ये होता है हमारा ए की वैल्यू। अब आप देखो कि एक्स स्क्वायर जो है यहाँ पर अकेला है, तो जहां पर एक्स स्क्वायर अकेला होता है वहां पर ए की वैल्यू वन होती है। ऐसे one into x square one हम लिख सकते हैं। तो अगर एक्स स्क्वायर के साथ कोई वैल्यू नहीं है तो वहां पर क्या होता है, ए is equal to one होता है। बी इज इक्वल टू कितना है, b is equal to minus six है। साइन को जरूर कंसिडर कीजिए। अब c is equal to कितना है, c is equal to five है, ठीक है। इसे मैं हटा देता हूं, इसका कोई काम नहीं है। तो ए बी सी की वैल्यू हमें पता चल गई। Solution by completing square method, ठीक। अब यहाँ पर जो फार्मूला होता है वो होता है x plus b over two a whole square minus bracket open b over two a whole square plus c by a is equal to zero. तो ये हमारा फार्मूला होता है कंप्लीटिंग स्क्वायर मेथड का। यहां से ए बी सी की वैल्यू इसमें पुट कर देंगे। तो पुट करते हैं। देखो v की वैल्यू है माइनस सिक्स, तो यहाँ पर रख देंगे minus six over two a, ठीक। अब माइनस की वैल्यू हमेशा स्मॉल ब्रैकेट में रखते हैं, तो जब ये यहाँ पर हमने एक स्मॉल ब्रैकेट यूज कर लिया तो अब यहाँ पर करली ब्रैकेट लगा देंगे या बिग ब्रैकेट लगा देंगे, ठीक है। माइनस यहाँ पर भी करली ब्रैकेट लगा देंगे, b की वैल्यू माइनस सिक्स को स्मॉल ब्रैकेट में पुट कर देंगे और टू इंटू ए, ए की वैल्यू है वन। देखो यहाँ पर भी ए की वैल्यू कितना है, ए की वैल्यू है वन यहाँ से, ठीक। इसको क्लोज कर देंगे, होल स्क्वायर प्लस सी की वैल्यू है फाइव और अपन ए की वैल्यू है one is equal to zero. अब इनको थोड़ा सा सॉल्व करेंगे। देखो यहाँ पर प्लस और यहाँ पर माइनस, प्लस इंटू माइनस क्या हो जाएगा, माइनस, तो हो जाएगा x minus six upon two और टू से टू कैंसिल हो जाएगा, टू वन जा टू, टू थ्री जा सिक्स।
तो यहाँ पर हम डायरेक्ट इसको क्या लिख सकते हैं, थ्री, क्या लिख सकते हैं, three, x minus three whole square minus, यहाँ पर ध्यान से देखना टू वन जा कितना हो जाएगा टू, और ये देखो टू वन जा टू, टू थ्री जा सिक्स, तो यहाँ पर आ जाएगा कितना, देखो यहाँ पर ऐसे आ जाएगा minus three over one whole square. लेकिन अगर आप माइनस थ्री का होल स्क्वायर करोगे तो कितना आएगा नाइन, और वन का स्क्वायर करोगे तो कितना आएगा वन, तो मतलब यहाँ पर कितना आ जाएगा, यहाँ पर आ जाएगा नाइन बाई वन, ठीक, कितना आ जाएगा नाइन बाई वन, और नीचे किसी भी नंबर के वन लिखने की जरूरत नहीं है, तो डायरेक्टली क्या आ गया माइनस नाइन। यहाँ पर देखो फाइव अपान वन है तो वन लिखने की जरूरत नहीं है, तो कितना हो जाएगा फाइव, ठीक। तो इस प्रकार से आप इसको रफ करके भी सॉल्व कर सकते हो। तो आगे जब हम इन दोनों को सॉल्व करेंगे माइनस नाइन प्लस फोर, तो यहाँ पर नंबर बड़ा है नाइन, तो इसका साइन लेंगे माइनस, और फिर ये दोनों साइन डिफरेंट है तो सब्ट्रैक्शन हो जाएगा, नाइन माइनस फाइव कितना बचेगा फोर, और इधर हो जाएगा x minus three whole square is equal to zero, ठीक। अब इस फोर को इधर भेज देंगे तो ये हो जाएगा फोर, क्या हो जाएगा फोर, क्यों, इधर माइनस साइन था उधर जाएगा तो कितना हो जाएगा प्लस फोर हो जाएगा। अब यहाँ पर देखो ये क्या है x minus three whole square, ठीक। जब भी हम स्क्वायर रिमूव करते हैं तो इधर आ जाता है स्क्वायर रूट, ठीक, तो ये ब्रैकेट भी हटा देंगे, यानी इधर से हमने स्क्वायर रिमूव कर दिया, इधर स्क्वायर रूट आ गया, और जब स्क्वायर रूट आता है तो यहाँ पर प्लस माइनस साइन आता है, ठीक है। तो ये कितना हो जाएगा x minus three is equal to plus minus square root four. अब देखो यहाँ पर x minus three is equal to four का स्क्वायर रूट लेंगे तो कितना होगा टू प्लस माइनस टू। अब इस थ्री को भी उधर भेजना है, थ्री कौन से साइन के साथ है, थ्री माइनस साइन के साथ है, तो उधर जाएगा तो प्लस साइन के साथ हो जाएगा थ्री, ठीक। तो कितना आ गया x is equal to three plus minus two, clear. अब क्या करेंगे, इसको एक बार प्लस साइन ले लेंगे और एक बार माइनस साइन ले लेंगे, तो देखो ऐसे हो जाएगा x is equal to three plus two और x is equal to three minus two. तो यहाँ पर x की वैल्यू आ जाएगा थ्री प्लस टू फाइव और x is equal to आ जाएगा थ्री माइनस टू वन। तो फाइनली हम बोल सकते हैं x is equal to one comma five. तो ये हमारे रूट्स हो जाएंगे इस क्वेश्चन के बाय कंप्लीटिंग स्क्वायर मेथड, ठीक। आप चाहे तो ये चीज राइट करो, चाहे तो ये चीज मत राइट करो, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। मैं इसे हटा देता हूं। तो ये हमारा इस क्वेश्चन का आंसर है। आप चाहें तो इसको राइट डाउन कर सकते हैं या फिर वीडियो को पॉज करके स्क्रीनशॉट ले सकते हैं।
तो दोस्तों कमेंट बॉक्स में बताएं कि वीडियो आपको कैसा लगा। वीडियो अगर जरा भी पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों को भी शेयर करें। अगर इस चैनल पे आप नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब करें। हम मिलेंगे अगले वीडियो में अगले क्वेश्चन के साथ। तब तक के लिए थैंक यू क्लास।